हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, सॉरी कि आप लोगों से जो है इतने दिनों तक दूर रहा, बट जो है पिछले एक या डेढ़ साल से मेरी नींद काफ़ी कम हो चुकी थी, जिसकी डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स जो है बॉडी पे आ रही थी और वो अच्छी नहीं थी। सो इसीलिए जो है पूरा हेल्थ कॉन्शियस हो चुका और मैंने जो है काफ़ी कुछ काम कम कर भी काम भी कम कर दिया है। सो वीडियो नहीं बना पा रहा था, बट स्लोली स्लोली जो है हम वहीं पुरानी सुर लय और ताल में आ जाएंगे। मैं शुरू में जो है वीक के एक या दो वीडियो, दिन तीन चार पाँच छः तक हम जो है आराम से दो या तीन महीने में वापस पहुंच जाएंगे। और दूसरी चीज़ है कि आप सभी लोगों को जो है Diwali की ढेर सारी शुभकामनाएं। I hope आप और आपके फैमिली मेम्बर सब लोग जो है मज़े में होंगे। सो, आज के दिन किसकी गेम देखें? डेफिनेटली जादूगर की। सो, आइए मैं आपको दिखाता हूँ जादूगर की एक और बेहतरीन गेम जो कि उन्होंने जो है 1974 में खेली थी, जहाँ पे उनके सामने उनके ओपोनेंट है international master Zbigniew Szymczak. Sorry अगर मेरा प्रोनाउंसिएशन जो है वो गलत रहा हो तो। आइए देखते हैं गेम, जहाँ पे Mikhail Tal ने गेम की शुरुआत की knight to F three with Reti opening and now knight F six, C four, G six, knight C three, D five, captures, knight captures on D five and now queen to F four check. और यहाँ पे ब्लैक ने खेला बिशप टू डी सेवन, जो कि थोड़ा इनएक्यूरेट है। रीज़न एक ही है कि आप जो है बी सेवन पोन का प्रोटेक्शन जो है वो छोड़ रहे हो। सो क्वीन बी थ्री जो है वो Mikhail Tal खेल सकते हैं और उनको जो है वहाँ पे एक टेम्पो मिलेगा। डेफिनेटली ब्लैक जो है वहाँ पे नाइट टू बी सिक्स खेल सकता है, ऐसा नहीं है कि कुछ ब्लैक को भी प्रॉब्लम है, but the thing is that कि बिशप जो है वो डी सेवन पे इतना अच्छा नहीं है। आपको ये बिशप चाहिए जो है एफ फाइव या तो जो है वो जी फोर पे। सो इसलिए शायद बिशप वहाँ पे चलाना इतना अच्छा नहीं था, जबकि नाइट के लिए जो है ये नेचुरल स्क्वायर है knight to C six, so knight C six might भी थोड़ा बेटर था। But anyways queen to A four and यहाँ पे Mikhail Tal के ओपोनेंट ने खेला bishop to D seven and now queen to B three, knight and B seven pawn दोनों पे अटैक है। So knight to B six and now D four, bishop G seven, bishop G five, E seven pawn को पिन किया, castling shot, rook to D one and now bishop to G four, E three. और इस पोजीशन में से ब्लैक ट्राई करता है कि चलो किंग साइड का स्ट्रक्चर बिगाड़ा जाए with bishop captures on F three, but वो इतना अच्छा नहीं है क्योंकि जी कैप्चर्स ऑन एफ थ्री और आप जो है Mikhail Tal को अपने किंग के सामने जो है फाइल ओपन कर करके दे रहे हो, सो डेफिनेटली वहाँ पे मेट हो ही जाएगी। सो ई थ्री के बाद आई मीन टू से वो जो है दोस्तों Mikhail Tal के बारे में ऐसा कहा जाता है, अगर आप उनको जो है एक ओपन फाइल दे दो जहाँ से वो अटैक कर पाए, सो डेफिनेटली आपके किंग की जो है वो मेट कर देंगे, राइट। इसलिए मैंने बोला ऐसा नहीं है कि तुरंत ही जो है यहाँ पे कुछ ऐसी मेट आ रही है, बट डेफिनेटली यहाँ पे White को जी फाइल पे अच्छा अटैक मिल सकता है, जी एन एच दोनों फाइल पे। सो ई थ्री के बाद Mikhail Tal के ओपोनेंट ने खेला यहाँ पे A five and now bishop E two, H six, bishop to H four, A four, queen पे अटैक है, queen to A three and now pawn on E seven पे जो है Mikhail Tal ने अटैक किया है। सो ब्लैक ने खेला rook to E eight, H three, bishop को किक किया, bishop E six, D five, bishop पे अगेन अटैक है and bishop to D seven. So क्यों ऐसा खेला ब्लैक ने, पहले बिशप डी सेवन सॉरी पहले bishop E six and then bishop जो है वो डी सेवन, शायद वो जो है अपना बिशप ओपन करना चाहते थे यहाँ पे। इस पोजीशन में कैसलिंग शॉट खेला गया and now bishop to F eight. So idea might भी हो सकता है कि आगे चल के क्वीन मूव करके जो है ई सिक्स खेला जाए, तुरंत ही जो है पॉन ई सिक्स नहीं आ रहा है। यहाँ पे Mikhail Tal ने खेल दिया नाइट टू ई फाइव और तुरंत अगर जो है ब्लैक ई सिक्स खेलता है देन उसका एक पीस चला जाएगा, क्योंकि हम पहले खेल सकते हैं pawn captures on E six with an idea of pawn captures on F seven और अभी क्वीन पे भी अटैक है। सो यहाँ पे से आप जो है F captures on E six जैसा कुछ खेलते हो देन हम सिंपली जो है वहाँ पे क्वीन को कैप्चर कर सकते हैं and after bishop captures simply bishop captures C seven, bishop captures on B two, then bishop captures B six and now bishop captures on C three के बाद नाइट कैप्चर्स ऑन डी सेवन और यहाँ पे Mikhail Tal के पास जो है एक एक्स्ट्रा पीस आ जाएगा। उसी तरह से E six D takes on E six के बाद आप जो है पहले क्वीन को कैप्चर करते हो बट कोई चेंज नहीं होगा, सिमिलर वेरिएशन आ जाएगा। Now F capture खेलना पड़ेगा क्योंकि pawn capture F seven threat थी और उसके बाद जो है सिमिलर तरह से Mikhail Tal को वहाँ पे जो है एक एक्स्ट्रा पीस मिल जाएगा। तो वो पोजीशन जो है उनके लिए विनिंग थी। सो नाइट ई फाइव के बाद उनके ओपोनेंट ने यहाँ पे खेला जी फाइव और अब आया Mikhail Tal का typical move bishop to H five. Sacrifice के बिना जो है दोस्तों उनकी गेम जैसे अधूरी है। सो, यहाँ पे bishop H five and threat है बिशप कैप्चर एफ सेवन, जबकि सामने वो जो है अपना बिशप कंप्लीटली फ्री दे रहे हैं और ब्लैक ने जो है सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया with G captures on H four and now bishop takes on F seven check, king G seven and knight to जो है ई फोर खेला गया, जबकि वहाँ पे कंप्यूटर जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग अटैक दिखा रहा है with sorry with queen to B four. माफ कीजिएगा मेरा माउस जो है ज़्यादा काम नहीं कर रहा है। With queen to B four with an idea of queen जो है आप सिंपली किंग साइड ट्रांसफर कर रहे हो, जहाँ पे आप जो है एक दो और तीन पीस से अटैक कर रहे हो, जबकि सामने अब ब्लैक के डिफेंडर जो है वहाँ पे इतने मौजूद नहीं है। यहाँ पे से ई सिक्स आप खेलते हो but then simply queen to E four and यहाँ पे White जो है वो विन हो रहा है और उनके पास जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग अटैक भी है, even pawn captures on E six भी जो है नेक्स्ट मूव में आ सकता है। सो किंग जी सेवन के बाद Mikhail Tal ने मूव मिस की, उन्होंने खेला knight to E four and now bishop to F five. और इस पोजीशन में दोस्तों White को जो है क्रशिंग अटैक मिल रहा है, बट Mikhail Tal ने वो मूव भी मिस की थी। उन्होंने जो है अपनी मूव खेली नाइट टू सी फाइव, जिसकी वजह से उनके ओपोनेंट को जो है ई सिक्स खेलने का टाइम मिला और क्वीन जो है अब किंग साइड डिफेंस के लिए आ सकती है। इवन बिशप का रास्ता भी ओपन हो चुका था। सो बिशप एफ फाइव के बाद कौन सी मूव है जो Mikhail Tal को खेलनी चाहिए थी? दोस्तों कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि वो मूव है बिशप टू ई सिक्स।
जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। रीज़न क्या है कि आप जो है ई सेवन पोन को फिजिकली ब्लॉक कर रहे हो और ना ही क्वीन जो है अब किंग साइड ट्रांसफर हो सकती है और ना ही बिशप का रास्ता ओपन हो सकता है। यहाँ पे दो ऑप्शन है, से आप जो है bishop takes on E six खेलते हो but then d captures on E six, और अभी ये जो है पोन सिंपली वहाँ पे क्वीन एंड बिशप का रास्ता बंद करके रखा है, मतलब क्वीन जो है वो किंग साइड ट्रांसफर नहीं हो सकती और बिशप टोटली बंद है, इवन रुक जो है वो भी बंद है। सो यहाँ पे आप क्वीन सी एट खेलते हो, क्वीन को सेव भी करते हो, ई सिक्स पे अटैक भी करते हो, but then knight C five and after knight to C six simply knight to F seven, और आप देख रहे हो क्वीन जो है आराम से किंग साइड ट्रांसफर हो सकती है और यहाँ पे जो है White की पोजीशन सिंपली विनिंग है। दूसरा ऑप्शन ये था बिशप ई सिक्स के बाद आप जो है नाइट को कैप्चर करो, बट then दोस्तों queen B four, bishop takes D five and after queen G four, यहाँ पे कुछ ही मूव्स में मेट हो रही है, like king F six then queen to F five, king G seven, queen G six check, king H eight के बाद क्वीन जी एट खेलो या फिर जो है नाइट एफ सेवन, दोनों ही चेकमेट है उधर। बट गेम में Mikhail Tal ने जो है बिशप एफ फाइव के बाद बिशप ई सिक्स मिस किया, उन्होंने खेला यहाँ पे knight to C five and now E six, d captures on E six, so अभी क्वीन पे अटैक है, सो क्वीन टू एफ सिक्स। और देखिए अब क्वीन जो है यहाँ पे ना सिर्फ नाइट पे अटैक कर रही है बट क्वीन सिंपली वहाँ पे जो है किंग के डिफेंस में आ चुकी है। Mikhail Tal ने यहाँ पे खेला queen to C three and now bishop captures on C five, जबकि कंप्यूटर उधर सजेस्ट कर रहा है कि ब्लैक को जो है नाइट सी सिक्स खेल के जो है powerful knight on E five पे जो है प्रेशर बढ़ाना चाहिए, जहाँ पे ऑफकोर्स Mikhail Tal जो है फोर खेल सकते हैं और उसके बाद जो है वहाँ पे ब्लैक जब भी चाहे उस नाइट को एक्सचेंज कर सकता है और जैसे जैसे पीस एक्सचेंज होते जाएंगे वहाँ पे जो है ब्लैक को बेहतर डिफेंस का चांस मिलता जाएगा। जबकि क्वीन सी थ्री के बाद ब्लैक ने खेला यहाँ पे bishop captures on C five and now bishop captures on E eight, knight to A six, bishop to F seven back and now bishop to B four, queen पे अटैक है, queen to D four, bishop C five, queen F four and now bishop to D six. और अब रुक कैप्चर्स डी सिक्स खेलना फोर से, अदरवाइज जो है वहाँ पे simply bishop captures on E five आ रहा है, so rook takes D six, C takes D six and now knight to G four, bishop captures G four, queen captures on G four, king F eight. और यहाँ पे दोस्तों कंप्यूटर जो है पोजीशन को इक्वल बता रहा है। Mikhail Tal ने खेला रुक डी वन और इस पोजीशन में कंप्यूटर सजेस्ट कर रहा है कि किंग ई सेवन और ब्लैक को जो है इक्वल गेम मिल सकती है। बट से आप यहाँ पे रुक डी एट खेलते हो, पॉन को सेव करने की ट्राई करते हो, बट एक गलती होगी क्योंकि रुक कैप्चर्स डी सिक्स फिर भी आ सकता है। रीज़न ये है कि रुक कैप्चर्स ऑन डी सिक्स के बाद दो ही मूव में मेट हो रही है with queen G eight, king E seven and queen to E eight checkmate. So rook D one के बाद Mikhail Tal के ओपोनेंट ने खेला रुक टू सी एट, उन्होंने किंग ई सेवन मिस किया और अब Mikhail Tal ने खेल दिया rook captures on D six, now rook C one check, king H two, queen to E five check. But वही प्लान था रुक को सेक्रीफाइस करने का, क्योंकि एफ फोर के बाद जैसे ही रुक को कैप्चर किया यहाँ पे जो है गेम फिनिश हो चुकी है। Queen to G eight check, king E seven, queen E eight check, king F six और अब देखिए bishop to H five. So simply यहाँ पे हमारी थ्रेट क्या बन सकती है कि हम जो है एक ही मूव में मेट करना चाहते हैं। दूसरी ओर अगर आप मेट को सेव करने की ट्राई करते हो with say queen to C seven, then simply वहाँ पे हम ई सेवन खेल सकते हैं और आप उसको कैप्चर करते हो, then queen g six mate हो रही है। सो ई सेवन के बाद से आप जो है किंग ई सिक्स जैसा कुछ खेलते हो, but then queen to F seven check, king D six और पोन प्रमोशन इंटू क्वीन, उधर सिंपली विनिंग है। सो गेम में क्या हुआ कि बिशप टू एच फाइव के बाद Mikhail Tal के ओपोनेंट ने खेला queen captures on E six और दो ही मूव में चेकमेट अलाउ कर दी। यहाँ पे दोस्तों वीडियो को पॉज कीजिए और Mikhail Tal की फाइनल मूव ढूंढिए जिसके बाद उनके ओपोनेंट ने रेजिग्नेशन दे दिया। रेडी? तो मूव है simple queen to F eight check और एक ही मूव है चेक को सेव करने के लिए, वो है क्वीन एफ सेवन जिसमें मेट हो रही थी। सो इसीलिए Mikhail Tal के ओपोनेंट ने यहाँ पे रेजिग्नेशन दे दिया। सो दोस्तों कैसी लगी आपको Mikhail Tal की ये गेम और आज का वीडियो? I hope मेरा वीडियो और ये गेम दोनों ही आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय। और एक बार फिर से जो है आप सभी लोगों को Diwali की ढेर सारी शुभकामनाएं। Bye bye.